बीती रात चिंतामन रोड स्थित युवराज ढाबे पर हुए विवाद और मारपीट की परिणति बुधवार को युवराज ढाबा के जमींदोज होने के साथ हुई। दरअसल बुधवार की सुबह नगर निगम की टीम ने पुलिस के साथ युवराज ढाबा पहुंचकर जमींदोज करने की कार्रवाई शुरू कर दी। दरअसल चिंतामन रोड पर मंगरौला फंटे के समीप युवराज सिंह बैस द्वारा ढाबे का संचालन किया जाता है। मंगलवार की शाम यहां एक्टिवा खड़ी करने की बात को लेकर उनका उनके ही परिवार के लोगों से विवाद हो गया था। विवाद इस तरह बढ़ा कि शाम को दोनों पक्षों में मारपीट हो गई। बाद में दोनों पक्षों के बीच पुलिस थाने में जाकर रिपोर्ट दर्ज करवाई थी। हालांकि बुधवार को यहां हुई मारपीट के मामले में तब नया मोड़ आ गया जब नगर निगम की टीम पुलिस के साथ यहां पहुंची और युवराज ढाबे के को जमींदोज करना शुरू कर दिया। यहां आपको बता दें कि पूर्व में भी नगर निगम द्वारा युवराज ढाबे को अतिक्रमण बताकर जमींदोज करने की कोशिश की गई थी, लेकिन तब कमलनाथ सरकार के मंत्रियों के फोन पर कार्यवाही रोक दी गई थी। चूंकि अब शासन बीजेपी का है और ढाबा संचालक कांग्रेस को बिलोंग करते हैं, लिहाजा मौका मिलते ही नगर निगम और पुलिस प्रशासन की टीम ने युवराज ढाबे को जमींदोज कर दिया। ऐसे में पुलिस प्रशासन और नगर निगम सभी सवालों के कटघरे में है। सवाल यह है कि अगर बीती रात विवाद हुए विवाद के बाद ही पुलिस प्रशासन और नगर निगम की टीम को युवराज ढाबा अवैध अतिक्रमण क्यों नजर आया?